कि नमस्कार अपने इस फोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना नए संसत भवन के उद्गाटन के पहले ही खूब राजनीती देखने को मिल रहा है बता दें कि वहीं इस दलों द्वारा विपक्षियों के द्वारा इसका वाइकॉट किया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि इस घाटन समारों में सामिल नहीं होना है हाला कि नितिस कुमार के शहयोगी दल जितना माजी की पार्टी की ओर से कहा गया कि अगर बुलावा आता है तो हम उसमें सामिल जरूर होंगे अभी हम है बीजेपी प्रदेश कार्याले के बाहर यहां एक तस्वीर रगी हुई है और उन तस्वीर में कई बातों का जीक्र किया गया है आप तस्वीर के माध्यम से भी देख रहे होंगे जहां तस्वीर में प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी है वहीं केंद्रिये ग्रीह मंतरी अमिर्शा है राष्टी अध्यक्ष जेपी नडड़ा है विहार विधान सभाग के नेता प्रतिपक्ष बिजय कुमार सिन्हा है नेतिस मिस्रा है वहीं समरार चोधी जो बीज़ेपी के प्रदेश अध्यक्ष है वस उनकी तस्वीर इस पोस्टर में लगई है और यह पोस्टर जो है लोकुस जो भाजपा नेता है उनके द्वारा लगाया गया है साबतवर में लिखा हुआ है कि मोधी जी कुछ अश्चा करेंगे बिरोधी बायकॉट करेंगे यही नहीं लोकतंत्र का नया मंदीर बायकॉट गैंग की ओशी राज़िती और भी जी कर इसमें किया गया है पॉइंट देकर के जो है इसमें दर्शाया गया और बताया गया है कि देश के संसत का उधगाटन हिंदुसान का प्रधान मंत्री नहीं करेगा तो क्या पाकिस्तान का प्रधान मंत्री करेगा यही नहीं देश को नया संसत मिल रहा है यह ग तो मोदी जी के संसदूत घाटन पर बवाल क्यों जिस पार्टी ने डॉक्टर राजिंद्र प्रशाद को राश्ट पती रहते न जाने कितना बार अपमान किया यहां तक कि राजिंद्र बावु के अतेश्टी में इनके नेता नहीं सामिल हुएं उन्हें सदाकत आश्रम के स स्याले में कहीं ने घाटन को लेकर के कहीं न कहीं लोगों में उत्सा देखने को मिल रहा है और बीजेपी के द्वारा यह भी कहा जा रहा है कि यह खुसी का पल होगा जब ने संसद भावन का प्रधान मंतिर उन्होंने करेंगे हाला कि बिहार में जिस तरह से नित्श कुम जब उन्होंने घाटन किया तब उसमें वबाल नहीं हुआ अब प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी जब से तो फिर वबाल कियों सवाल कई है और जब आप विरोधियों के द्वारा इस तरह इसकदर दिया जा रहा है कि कहीं न कहीं से आगे आने वाले समय में बिहार की राज में छिडी हुई है देखने वाली विशे होगी कि उत घाटन में कौन-कौन लोग सामिल होते हैं या फिर विरोधियों द्वारा इसका बायकॉट किया जा रहा है तो क्या बायकॉट ही करेंगे या फिर नए संसत्भवन की रूप रेखा को भी जाकर ये लोग देखने का का करेंगे इसका और बस इतना ही बने रहे हैं इस पोनेशन के साथ धन्यवाद